नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं S P N nine news. स्वागत है आपका हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत असम से। जी हां, आपको बता दूं असम के दो चरणों की वोटिंग हो चुकी है और वोटिंग से साफ पता चल रहा है कि किस तरह से बम्पर तरीके से ये वोटिंग हुई है। इसके अलावा की अगर मैं बात करूं तो बीजेपी और कांग्रेस पार्टी तमाम तरह की कोशिशें यहां पर करती हुई नजर आ रही है, लेकिन इस बीच बहुत ही चौंकाने वाली खबर मेरे पास सामने आई है। आपको बता दूं असम चुनाव से पहले एक तो प्रियंका गांधी ने बीजेपी पर बहुत बड़ा आरोप लगाया है और बीजेपी ने बीजेपी पर निशाना साधने के साथ साथ प्रियंका गांधी ने चुनाव आयोग को भी घेरा है और प्रियंका ने कहा है कि चुनाव आयोग के साथ मिलकर बीजेपी असम चुनाव में धांधली करने की कोशिश कर रही है। इसके अलावा की अगर हम बात करें तो असम में जिस तरह से बीजेपी और कांग्रेस दोनों राजनीतिक पार्टियों के लिए जो स्थिति है वो इस वक्त करो या मरो की है, यानी कि असम चुनाव में एक ही राजनीतिक पार्टी की जीत होगी और एक की हार होगी। लेकिन असम चुनाव में इस वक्त की अगर बात करूं तो फिलहाल जो पक्ष है वो कांग्रेस पार्टी के पास जाते हुए नजर आ रहे हैं। और क्या खबर है, मैं खबर की पूरी जानकारी आपको यहाँ पर दूंगा। देखिए, असम की कुल एक सौ छब्बीस विधानसभा सीटों में से दो दौर की जो छियासी सीटों पर वोटिंग है वो हो चुकी है, जबकि अब अंतिम चरण की चालीस सीटों पर चुनाव होने हैं। ऐसे में असम के तीसरे और फाइनल दौर के जो चुनावी जंग है उसमें मुस्लिम मतदाता बहुत बड़ी भूमिका निभा रहे हैं। देखिए, आपको बता दूं बंगाल चुनाव में भी मुस्लिम मतदाता बहुत बड़ी भूमिका निभा रहे हैं। इसके साथ ही साथ की अगर मैं बात करूं तो असम चुनाव में भी मुस्लिम जो संख्यक है, मुस्लिम जो वोटर्स है, उन पर निगाहें टिकी है कि मुस्लिम वोटर्स की जो भूमिका है, मुस्लिम वोटर्स किस तरफ जाते हुए नजर आएंगे। हालांकि अगर हम बात करें असम में कांग्रेस पार्टी ने बदरुद्दीन अजमल के साथ गठबंधन किया है और इसके अलावा जो स्थितियां बन रही है कि मुस्लिम वोट फिलहाल तो कांग्रेस के पास जाते हुए नजर आ रहे हैं। और एक बात यहाँ पर स्थिति यह भी है कि मुस्लिम वोट जो है वो राजनीतिक खेल बिगाड़ सकते हैं, यानी कि बीजेपी के लिए मुश्किलें खड़ी कर सकते हैं और मुस्लिम वोट बहुत बड़ा वोट बैंक माना जा रहा है। और देखिए, पूरी अगर खबर की मैं बात करूं तो जिस तरह से देखने को मिल रहा है कि सत्ताधारी बीजेपी को इस बात का डर लग रहा है कि कहीं मुस्लिम वोट जो है वो कांग्रेस के पास चले गए तो ऐसे में उनको नुकसान होगा, क्योंकि कांग्रेस पार्टी की स्थिति मजबूत होगी। असम विधानसभा चुनाव के लिए दो तिहाई सीटों पर बीते दिनों जो चुनाव है वो खत्म हो गए और इन दोनों ही चरण के चुनाव राज्य की दशा और दिशा को तय करने वाले बताए जा रहे हैं। असम में पहले चरण में राज्य के देखिए ऊपरी इलाकों की सीटों पर जो चुनाव हुए हैं, जहां सी ए एक बहुत बड़ा मुद्दा था, जबकि दूसरे चरण में सेंट्रल आ, सरकार के इलाकों वाली सीटों पर चुनाव हुए हैं। बी जे पी ने पिछले चुनाव में इन दोनों ही चरणों में बहुत अच्छा किया था, यानी कि इन दोनों ही चुनाव में बी जे पी ने बहुत अच्छा किया था। और यहाँ पर एक बार फिर मुस्लिम फैक्टर जो है वो सामने आ चुका है। मुस्लिम फैक्टर जिस तरह की अगर मैं बात करूं तो मुस्लिम फैक्टर वो कांग्रेस के साथ जाता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर बी जे पी के लिए परेशानियां खड़ी कर रही है। अभी बंगाल चुनाव की मैं बात करूं तो बंगाल में जिस तरह से मुस्लिम वोट बटे हैं इसका फायदा बी जे पी को हुआ है, क्योंकि मुस्लिम वोट बटने की वजह से जो एक तरफा वोट मुस्लिम वोट ममता बनर्जी को पड़ता था वही वोट अब तीन भागों में बट रहा है, एक ओवैसी, एक पीरजादा अब्बास सिद्दीकी और तीसरा खुद ममता बनर्जी। तो यहाँ पर तीन भागों में मुस्लिम वोट बटते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन असम में अगर बात की जाए तो असम में मुस्लिम वोटों का जो स्थिति है वो मुस्लिम वोट एक तरफा जा रहे हैं और बदरुद्दीन अजमल का कांग्रेस पार्टी के साथ गठबंधन जो है ये कांग्रेस के लिए फायदेमंद साबित होता हुआ नजर आ रहा है। इसके साथ ही साथ अगर मैं बात करूं तो जिस तरह से स्थितियां बनती हुई नजर आ रही हैं और कांग्रेस पार्टी जमीनी मुद्दों को उठा रही है, जिस तरह से सी ए के मुद्दे पर राहुल गांधी ने बोला और राहुल गांधी ने साफ तौर पर असम की जनता को यह बता दिया कि अगर उनकी सरकार असम में आएगी तो सी ए लागू नहीं होगा। इसके साथ ही साथ रोजगार के ज्यादा से ज्यादा अवसर प्रदान किए जाएंगे और ताकि अन्य जो मुद्दे हैं उस पर भी लगातार कांग्रेस पार्टी काम कर रही है और ये सारी चीजें बी जे पी के लिए परेशानी का सबक बनती जा रही हैं। बी जे पी को इस बात का डर लग रहा है कि अगर कांग्रेस पार्टी इसी तरह से काम करती रही और लगातार प्रियंका गांधी की रणनीतियां काम होती रही तो इससे बहुत बड़ा फायदा कांग्रेस पार्टी को होगा। वैसे आपको बता दूं कि प्रियंका गांधी ने जो अपना बयान दिया चुनाव आयोग को लेकर और बाकायदा उन्होंने ट्वीट भी किया, तो ये सारी चीजें नजर आती हैं कि किस तरह से असम चुनाव जीतने के लिए बी जे पी एक अलग तरह की रणनीति अपना रही है, यानी कि बी जे पी को ऐसा लग रहा है कि असम चुनाव में उनकी हार हो जाएगी। तो यहाँ पर अपनी जीत के लिए बी जे पी साम दाम दंड भेद का हर तरीका अपनाती हुई नजर आ रही है। वहीं बंगाल चुनाव की भी मैं बात करूंगा, बंगाल और असम ये दोनों चुनाव हैं जिन पर बी जे पी ने पूरी ताकत इस वक्त झोंक रखी है। बंगाल चुनाव की अगर स्थितियों की मैं बात करूं तो बंगाल चुनाव में भी बी जे पी ने अपने कई कद्दावर नेताओं को जमीनी स्तर पर उतारा और इसके साथ ही साथ अगर बात की जाए तो बंगाल चुनाव में भी बी जे पी के लिए कोई ज्यादा उम्मीद जगती हुई नजर नहीं आ रही है, क्योंकि बंगाल में टी एम सी को हरा पाना बी जे पी के लिए इतना आसान नहीं होगा। और बंगाल चुनाव की मैं बात करूं तो बंगाल चुनाव में ममता बनर्जी का फैक्टर, ममता बनर्जी की रणनीतियां, ममता बनर्जी की जो मजबूत स्थिति है वो लगातार कामयाब होती हुई नजर आ रही है। तो ऐसे में कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो बंगाल और असम चुनाव दोनों में बीजेपी ने अपनी ताकत तो लगा दी है, लेकिन ये दोनों ही चुनाव बीजेपी के हाथ से जाते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन मुस्लिम वोटों की मैं यहाँ पर बात कर रहा था, क्योंकि पूरी जो खबर है वो मुस्लिम वोटर पर है। मुस्लिम वोटर बंगाल में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं और असम में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हुए नजर आ रहे हैं। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो मुस्लिम वोटर जिस तरह से असम में कांग्रेस पार्टी की तरफ जा रहे हैं और बंगाल में मुस्लिम वोटर्स बटे हुए हैं, तो इसमें बंगाल में हालांकि थोड़ा बहुत फायदा बीजेपी को होगा, लेकिन कांग्रेस पार्टी को असम में बहुत बड़ा फायदा मिलता हुआ नजर आ रहा है और असम में कांग्रेस पार्टी की जीत भी हो रही है। जैसा कि मैं अपने दर्शकों को बता दूं, चुनाव से जुड़ी पल पल की अपडेट, पल पल की जानकारियां मैं उन तक पहुंचा रहा हूं और आगे क्या स्थितियां होने वाली हैं इस पर भी मैं आपको जानकारी बताऊंगा। लेकिन कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो फिलहाल चुनाव जीतने के लिए सभी राजनीतिक पार्टियां तमाम तरह की रणनीतियां अपना रही हैं और ये रणनीतियां बताती हैं कि वाकई में ये चुनाव कांग्रेस और बीजेपी के लिए, दोनों के लिए चुनौती है। कांग्रेस इन चुनाव में हार नहीं मानना चाहती और बीजेपी ये चुनाव जीत कर रहना चाहती है। तो ये तो नतीजे तय करेंगे कि किसकी रैली में कितना दम था और किस राजनीतिक पार्टी के नेता का जादू यहाँ पर चल पाया। यहाँ पर अगर बात की जाए तो अब जनता फैसला करेगी, जनता के फैसले के आधार पर ही पता चल जाएगा कि आखिरकार जनता ने किसका साथ दिया, कांग्रेस या बीजेपी। फिलहाल के लिए आज मुझे इजाजत दीजिए, नमस्कार।